ओम शांति। आज 29 जून 2022 है। आज हम Slogan के द्वारा ये जानेंगे कि बैलेंस हमें किस चीज़ की रखनी है और बैलेंस द्वारा हमें जीवन में सफलता की प्राप्ति कैसे होती है। आइए सुनेंगे आज का Slogan. स्नेह और शक्ति का बैलेंस ही सफलता की अनुभूति कराता है। दुनिया की भाषा में यदि कहे तो स्नेह और शक्ति का बैलेंस माना लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन का बैलेंस, और अलौकिक भाषा में यदि कहे तो इसको कहेंगे विवेक और भावना का बैलेंस। जो बाप दादा ने हमें राजयोग की शिक्षा दी है, उस राजयोग का नाम ही टोटल बैलेंस का है, क्योंकि राजयोग में भक्ति योग भी है तो ज्ञान योग भी है। भक्ति योग माना स्नेह या प्रेम की भावना के आधार से परमात्मा पर निश्चय होना, परमात्मा के प्रति प्यार, उनके प्रति सच्चाई, सफाई, और जिसके अंदर नवीनताएं, नवीनताओं के साथ साथ क्रिएटिविटी के साथ साथ विजुअलाइजेशन, उमंग, उत्साह सम्मिलित है। और जो दूसरा योग है ज्ञान योग। ज्ञान योग अर्थात ठोस ज्ञान के आधार से परमात्मा पर निश्चय होना, और इसके अंतर्गत आता है मनन चिंतन, ज्ञान और योग का प्रयोग, अलग-अलग विधि से ज्ञान को अलग-अलग परिस्थिति में कैसे प्रयोग किया जाए, उसका हमें उसका प्रयोग करने की विधि जानना और उसी हिसाब से चलना, लॉजिकली सोच करके ज्ञान को समझ करके चलना, ये है ज्ञान योग, जिसको बाबा कहते हैं विवेक और भावना का बैलेंस, मन और बुद्धि का बैलेंस। तो राजयोग में ज्ञान योग भी है तो भक्ति योग भी है। अगर सिर्फ हम भावना के अनुसार चलते रहे, विवेक यूज ना करें, तो उसको सफल राजयोगी नहीं कहा जाएगा। और यदि सिर्फ विवेक के आधार से चले, अर्थात सिर्फ ज्ञान के आधार से चले, भावना यूज ना हो, तो उसको भी सफल योगी नहीं कहा जाएगा। हमें सफलता की अनुभूति करनी है जीवन में तो दोनों का बैलेंस होना ज़रूरी है। कौन से समय पर कौन से ज्ञान को यूज़ करना है, इसके साथ साथ भावनात्मक रूप से भी उसे यूज़ करना। जब हम निर्णय लेते हैं तो प्रेम की भावना भी शामिल करें, और जब भावना से हम चल रहे हैं साथ में तो उसके साथ साथ ज्ञान भी साथ में हो, तभी हम सफल योगी, राजयोगी कहला सकेंगे और तभी सफलता की अनुभूति कर पाएंगे। ओम शांति।